आज के हम इस वीडियो में देखेंगे कि आपके ब्यूटी ब्रश को कैसे क्लीन करना है वन सा वीक आपको इसे क्लीन करना है चाहिए तो चले हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपने दो डिशिस लेनी है एक डिश में पानी होगा और दूसरे डिश को एमटी रहने देना है इसमें आपने डालना है डिश सोप ठीक है और आपने साथ में इसके एड़ करना है औलिव वॉड अपने ब्रश को आप लाजमी क्लीन किया करें इसमें बहुत से ब हामफूल है तो जब आपने इसमें ब्यूटी ब्रश को डालना है सोप में और ओलिफ ओल में तो इसको अच्छे तरीके से रुटीट करना है तो आप देखें होंगे डर्ट इसकी सारी निकल रही है कि इसके बाद आपने इसको क्लीन वाटर में डिप करना है और इसको वाश कर लेना है यू कैन सी सारी डर्ट आपके ब्रश में से बाहर आ गई है और आपका प्रश बिल्कुल नीट एंड फीन हो जाएगा इसको फिर अब आपने ड्राय कर लेना है यह देखें कितने अच्छे तरीके से आपको यह ब्यूटी ब्रश क्लीन हो गया है आप देख सकते हैं कितना क्लीन हो गया है यह वाइट इसके कलर है ठीक है आप यह देख सकते हैं कितना क्लीर और नीट है इसको आप अच्छे तरीके से ड्राइ कर लें और यह आपका ब्यूटी ब्रश बिल्कुल क्लीन हो गया है अब हम चलते हैं अपने सेकंड स्टेप के तरफ यह ब्यूटी ब्लेंडर क्लीन करना आप देख रहे होंगे कि इसको मैंने बहुत जादा डर्टी किया हुआ है ताके मैं आपको इसको क्लीन करके दिखा सकूँ तो इसके लिए सबसे पहले आपने लेना है सोप वाटर और वा आपने सबसे पहले इस ब्यूटी ब्लेंडर को क्लीन वाटर में डिप करना है ठीक है उसके बाद आपने सोप के साथ रब करना है अच्छे तरीके से हर तरफ से अगें आप इसको क्लीन वाटर में डिप करें और प्रेस करें टू त्री टाइम्स इसके बाद आप ने इसको नीम गरम पानी में डिप करना है कुछ देर के लिए इसको बाप थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे अब आप इसको निकाल लेंगे एक दो दफ़ा डिप करके इसको आप निकाल लेंगे अब आप देख सकते हैं कि यह बिल्कुल क्लीन हो चुका है I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी और हमें यह twice a week लाजमी क्लीन कर लेना चाहिए थैंक्स फर वाचिंग, अलाहाफेज